दोस्तों यदि आप online पढ़ाना चाहते हैं या YouTube के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे important होता है आपके पास एक बहतरीन माइक का होना और आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि online teaching या YouTube वीडियो के लिए सबसे बहतरीन माइक कौन सा है तो मैंने recently इसे purchase किया है और इस्तमाल करके देखा क्योंकि इससे पहले जितने भी माइक मैंने इस्तमाल किये थे मुझे voice में बहुत problem आ रही थी लेकिन इस माइक को इस्तमाल करने के बाद मेरे वीडियो की जो quality थी वो तो अच्छी बनी ही बनी उसमें voice की quality भी बहुत अच्छी हो गई है और ये माइक है अहुजा का EWM-100 headband microphone इसका इस्तमाल करने के बाद यदि आप OBS के साथ recording कर रहे हैं PPT और OBS के साथ मिलकर पढ़ा रहे हैं OBS के साथ recording कर रहे हैं की EWM-100 microphone में हमें क्या pro और क्या cons देखनों को मिलती है तो जैसा कि image में आपको दिखाई दे रहा है कि यह बहुत ही पतली सी wire होती है EWM-100 की जो wire है वह बहुत पतली है माइक बहुत पतला सा है और इस wire का length भी बहुत थोटा रहता है 1.2 meter का यह wire होता है लेकिन यदि आपको बैठ करके एक ही जगह से laptop वगहरा पर पढ़ाना है तो यह माइक का length आपके लिए बहतर है और यदि आपको खड़े हो करके कहीं smart board पर पढ़ाना है तो उसके लिए आप एक connector ले सकते हैं और उसे connect करके अपने wire के length को बढ़ा सकते हैं दूसरी चीज़ इस माइक का जो wire है वह बहुत ही खिन होने की वज़े से इसे हमें बहुत ध्यान से यूज करना पड़ता है मैंने इसे protection देने के लिए इसके उपर मैंने wrapping paper लगा दिया है ताकि इसे पर कोई भी चोट ना आए और यदि यह खिच जाता है तो माइक खराब हो जाएगा इसलिए इसे बहुत ध्यान से आपको इस्तमाल करना पड़ेगा अब इस माइक की मैंने फोटो वगरह ली है मैं दिखाता हूं जैसे कि यह इसका माइक का starting portion रहेगा उसके बाद यह हमारा portion है जो हमारे laptop के अंदर 3.5 mm jack में अंदर जाएगा और वहां से हमें ए पर हम क्या करते हैं Online जाते हैं आप जोन पर चले जाते हैं और वहां पर लिखते हैं अहूजा कंपनी की आहूजा e-wm hundred माई जैसे हम यह टाइप करते हैं तो हमें माईक आ जाती है आप अपर नो जोन पर यह आपको दो प्राइस दीख रहे होंगी एक है 1300 और एक है 1164 यह है किसी ने return किया हुआ है है माइक यानि किसी के द्वारा return किया हुआ था इसे बना करके वापस बेता जा रहा है और यह new brand है लेकिन यहां पर मैं suggest करूँगा आप अगर आप इसके अंदर जाएंगे इसके अंदर जाएंगे तो आप देखेंगे कि इस प्रोड़क्ट के बारे में लोगों ने जो कुछ लिखा हुआ है यहां देखिए यह दिखाए देगा कि प्रोड़क्ट का डाइमेंशन 2.5 किलोग्राम है अब यह 2.5 किलोग्राम का क्या देते हैं मुझे नहीं पता यहां पर नेट वेट भी देखिए 2 केजी 500 ग्राम जबकि यह 10 ग्राम का भी पूरा का पूरा इस माइक का वजन नहीं होगा तो जब मैं खरीदने के लिए जा रहा था और मैंने यहां रिसर्ज किया तो मुझे उबहुजा माइक प्राइए हैं हि और करते हैं तो आपको कैशारस मिल जाएंगे जैसे अंभावाला बिलेगा लेकिन एक होता है इंडिया माइटी इंडिया माट में खरीकिते हैं वहां पर माईक का आपको जो है जो प्राइज रहता है इफ्जेक्ट वो दिखाई देता है तो मैं इस पर इसको हटा करके एक बार यहां डालता हूं अहुजा क्या दिख है यहां पर प्राइश क्या धिखा रहा है ky jako 40 č रूपय का प्राइश अब ये आप मुंबाई में रहते हैं तो मुंबाई में आपको लेने के लिए लेमिंटर रोड जो भूप में आता है मुंबाई के लोग जानते होंगे पूरी तरीके से lunar की ब्र हूब है वहाँ पर एक दुकान शॉप है अहूजा रिटेलर्स का वहाँ से आप ले सकते हैं आपको रिजनेबल प्राइज में मिल जाएगा मैं वह दिखाता हूं कि आप तहां पर जाएंगे इसके लिए तो मैं यहां लिखता हूं अहूजा रिटेलर्स नियर मी जैसे ही आप लिखेंगे अहूजा रिटेलर्स नियर मी तो आप जिस भी सहर में होंगे आज पास के अहूजा के रिटेलर्स आपको दिखा देंगे तो यहां अगर यह आप मुंबई में हैं मुंबई में आपको जाना है अहूजा सोरूम स्काइकिंग इंपक्स में यह देख प्राइस वन थाउजन रुपेज है वहाँ पर लेकिन यदि आप बिल लेते हैं तो आपको 180 रुपए जी एस्टी देना पड़ेगा यानि आपको 1180 रुपए में मिलेगा यह कहां पर है यह लेमिंटन रोड में है यहां देख आपको दिखाई दे रहा हुआ लेमिंटन हैं यह मेरे इसी अहूजा EWM 100 का ही साउंड सुन रहा है जिसमें मैं कोई भी ज्यादा फिल्टर नहीं लगाया हूं नॉमिनल फिल्टर कुछ जो नॉइस गेट वगर होते हैं उसे लगा करके मैं यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं आई होप यह वीडियो आपको के लिए जाएं